हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करता हूं एक और इंटरेस्टिंग वीडियो पर। तो गाइज आज की इस वीडियो में हम आपको सात ऐसे फूड्स के बारे में बताएंगे जिनमें सबसे ज़्यादा कैलोरीज होती है। अगर आप रेगुलर बेस पर इन चीज़ों का इस्तेमाल करते हो तो आपका वेट गेन होने लगेगा, वो भी हेल्दी तरीके से। और ये सारी चीज़ें आपके घरों में ही मौजूद है, आपको कहीं बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है। अगर किसी के घर में ये चीज़ें अवेलेबल नहीं है तो वो मार्केट से परचेज़ कर सकता है, काफ़ी सस्ते दामों में अवेलेबल है, कोई भी इन्हें परचेज़ कर सकता है। अगर आप इन सभी चीज़ों में से चार चीज़ें भी अपनी डेली डाइट में ऐड करते हो तो आपका काफ़ी ज़्यादा कैलोरीज सरप्लस में चले जाओगे, जिससे आपका वेट गेन होने लगेगा। तो आज इन्हीं के बारे में जानेंगे, तो वीडियो के साथ एंड तक बने रहें, बिल्कुल भी स्किप ना करें। और अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए एक एक करके इन चीज़ों के बारे में जान लेते हैं, वो कौन कौन सी चीज़ें हैं जिनका इस्तेमाल करने से आपका वेट गेन ईजिली तरीके से होगा। तो गाइस जैसा कि आप सभी जानते हो कि हमारा वेट गेन करने के लिए कैलोरीज़ का अहम रोल होता है, हमें कैलोरीज सरप्लस में जाना पड़ता है तभी हमारा वेट गेन होगा। तो जो सबसे पहली चीज़ है वो है लस्सी, यानी कि छाछ, इंग्लिश में बोलते हैं बटर मिल्क। बटर मिल्क हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है वेट गेन कराने में। एक गिलास छाछ में लगभग 230 कैलोरीज होती हैं। अगर आप दिन में दो गिलास भी कंज्यूम करते हो तो लगभग 500 कैलोरीज आपको वहीं से मिल जाती है। और छाछ हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद भी है, काफ़ी ज़्यादा लोग इसका इस्तेमाल भी करते हैं। इसमें प्रोटीन का कंटेंट ज़्यादा होता है, कार्ब्स भी होते हैं और फैट, हेल्दी फैट भी होता है, लेकिन प्रोटीन का कंटेंट ज़्यादा होता है। तो आपकी मसल बिल्डिंग में ये लस्सी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होगी। अब जो दूसरी चीज़ है वो है सिंगल टोन्ड मिल्क, यानी कि हाई फैट मिल्क। आप इसका इस्तेमाल भी अपनी वेट गेनिंग में कर सकते हो। एक गिलास दूध में तीन सौ छियानवे कैलोरीज़ के लगभग होती हैं। अगर आप सुबह शाम एक एक गिलास दूध कंज्यूम करते हो तो आपको 700 कैलोरीज़ के लगभग इसी से मिल जाएंगी, जो आपके वेट गेनिंग में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। और दूध हमारे सेहत के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। जो लोग जिम करते हैं उनके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है उनकी मसल बिल्डिंग में, क्योंकि प्रोटीन इसमें भी सबसे ज़्यादा होता है। हमारी प्रोटीन की रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए दूध अहम रोल अदा करता है, इसलिए अपनी डेली डाइट में दूध को ऐड कीजिए। सुबह शाम एक एक गिलास दूध को ज़रूर पिएं, जो आपकी वेट गेनिंग में भी आपकी हेल्प करेगा। एक इम्पोर्टेंट बात, अगर आप दो गिलास लस्सी दोपहर को पीते हो तो एक गिलास दूध सुबह पीजिए, एक गिलास दूध शाम को पीजिए। लस्सी से आपको लगभग 500 कैलोरीज मिलेंगी और दूध से आपको लगभग 700 कैलोरीज मिलेंगी, या आपकी टोटल दिन की 1200 कैलोरीज इन्हीं दो चीज़ों से मिल जाएंगी। तो जिन लोगों का वेट साठ के जी है उसके अप्रोक्स में ये आपको लगभग 50% कैलोरीज इन्हीं दो चीज़ों से मिल जाती है, लगभग 1200 कैलोरीज। क्योंकि जिनका वेट साठ के जी है उनका जो डेली जो कैलोरीज की रिक्वायरमेंट है वो 1800 से 2000 के बीच में होती है, एक विदाउट जो जिम नहीं करते उनके लिए। लेकिन जो वो अपना वेट गेन करना चाहते हैं उनके लिए 1200 कैलोरीज इन्हीं दो चीज़ों से मिल जाती है। बाकी की बची जो कैलोरीज है वो अपने खाने से इनटेक करेंगे तो उनका वेट काफ़ी ज़्यादा जल्दी गेन होने लगेगा। तो ये चीज़ें काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगी। ये छाछ और लस्सी हमारे लिए। दोपहर को दो गिलास लस्सी पीजिए और सुबह शाम अपनी डाइट में दूध को ऐड कीजिए, तो इस तरह आप अपना वेट गेन कर सकते हो। अब जो तीसरी चीज़ है वो है पनीर। पनीर का इस्तेमाल आप अपनी वेट गेनिंग में कर सकते हो। इसकी 100 ग्राम पनीर में 403 कैलोरीज मिलेंगी जो काफ़ी ज़्यादा होती हैं, इसलिए आप अपने वेट गेनिंग के दौरान पनीर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब जो लोग नॉन वेज है वो मांस का इस्तेमाल कर सकते हैं। 100 ग्राम मांस में लगभग एक सौ सतासी कैलोरीज आपको मिलती है। एक एवरेज है जो मांस मांस पे डिपेंड करता है, इनकी वैरायटी अलग होती है। ये जो एवरेज निकाली गई है एक सौ सतासी कैलोरीज आपको 100 ग्राम मांस से मिलेंगे। अगर आप नॉन वेजिटेरियन तो अपनी डाइट में एक टाइम मांस को भी ऐड कर सकते हो, जो लोग नॉन वेजिटेरियन हैं। अब बात करते हैं जो पांचवी चीज़ है वो है घी। घी के बारे में लोगों ने काफ़ी ज़्यादा मिथ फैला रखे, विशेषकर जो बड़ी कंपनियां हैं उन्होंने अपने प्रोडक्ट को सेल करने के लिए एडवर्टाइजमेंट के थ्रू ये चीज़ की घोषणा कर दी है कि दुनिया में घी से बुरी कोई चीज़ ही नहीं है और विशेषकर देसी घी से बुरी कोई चीज़ ही नहीं है। अगर आपके घर में देसी घी अवेलेबल है वो आपकी हेल्थ के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है। ये बड़ी कंपनियाँ सिर्फ अपने प्रोडक्ट को सेल कराने के लिए इस घी को बदनाम कर रही है। वैसे इस घी का जो देसी घी होता है इसका कोई भी नुकसान नहीं होता, ये हमारे सेहत के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है, हमारे दिमाग के विकास के लिए, साथ ही हमारे जॉइंट्स में जो पेन होता है उसके लिए, अपने हमारे जॉइंट्स में एज ए लुब्रिकेंट ये घी वर्क करता है। जिनके सिर में दर्द होता है, सिर के दर्द को ही हमेशा के लिए ख़त्म कर देता है अगर वो डेली अपनी दूध में या सब्जी के थ्रू घी का इंटेक कर रहे हैं, क्योंकि घी हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है। पुराने ज़माने से घी का इस्तेमाल किया जा रहा है। अब लोग कहते हैं कि जो बड़ी कंपनियां विशेषकर वही कहती हैं कि घी से आपके शरीर में जो बुरा फैट है वो इंक्रीज होने लगता है, लेकिन देसी घी में किसी प्रकार का कोई भी ऐसा बुरा फैट नहीं होता जो हमारे लिए नुकसानदायक है। ये हमारे लिए बिल्कुल हंड्रेड परसेंट अच्छा है जिसे हम यूज कर सकते हैं, हमारे हेल्थ के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। इसलिए आप देसी घी का इस्तेमाल कीजिए। सौ ग्राम घी में लगभग आठ सौ छिहत्तर कैलोरीज होती है, जिससे आप अपना वेट गेन आसानी से कर सकते हैं। तो इसलिए सुबह और शाम अपने दूध में एक स्पून से लेकर दो स्पून डालकर आप उसमें इस्तेमाल कीजिए। सुबह पीजिए, शाम को पीजिए और पीने में भी काफ़ी टेस्टी लगता है। मगर घी देसी होना चाहिए, इन बड़े ब्रांड्स का घी नहीं होना चाहिए। ना जाने इसमें कौन सी चीज़ें ऐड करते हैं। आप अपने घर का ही घी इस्तेमाल कीजिए। यदि आपके घर में घी नहीं है तो आप अपने पड़ोस से, अपने रिश्तेदार से उसे परचेज़ कर सकते हो। काफ़ी ज़्यादा हेल्दी होता है आपके लिए, आपके वेट गेनिंग में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। तो अपने घी का ज़रूर इस्तेमाल कीजिए। अब जो छठी चीज़ है वो है डार्क चॉकलेट। डार्क चॉकलेट में लगभग पाँच सौ अट्ठानवे कैलोरीज होती है। सौ ग्राम डार्क चॉकलेट में पाँच सौ अट्ठानवे कैलोरीज होती है, जो वेट गेनिंग में आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प कर सकती है। इसलिए डेली डाइट में डार्क चॉकलेट को भी आप ऐड कर सकते हो।
लेकिन जो लोग डायबिटीज़ के पेशेंट हैं वो इस चीज़ से दूर रहे क्योंकि उनके लिए नुकसानदायक है। आप वीक में एक से दो बार, जिन लोगों को डायबिटीज़ नहीं है वो वीक में एक से दो बार इस डार्क चॉकलेट का इस्तेमाल कर सकते हो। वेट गेनिंग में आप अपने बनाना शेक में इसका इस्तेमाल कीजिए, मैंगो शेक में इसका इस्तेमाल कीजिए, आपकी जो कैलोरीज है उसको सरप्लस कर देगी आपके शेक की और आपकी बॉडी की ग्रोथ जल्दी से जल्दी होने लगेगी। तो वेट गेनिंग में डार्क चॉकलेट भी काफ़ी ज़्यादा रोल अदा करती है। अब जो सातवीं चीज़ है वो है brown bread with peanut butter. सौ ग्राम ब्राउन ब्रेड में आपको ढाई सौ से तीन सौ कैलोरीज मिलती है, वो भी कॉम्प्लेक्स कार्ब के रूप में, जो आपकी बॉडी को दिन भर एनर्जी देने का काम करती है। इसलिए आप डेली ब्राउन ब्रेड का भी इस्तेमाल कीजिए with peanut butter. Peanut butter से आपको हेल्दी फैट मिलेगा, साथ ही आपको प्रोटीन भी मिलेगा। तो टोटल कुल मिलाकर बात की जाए, आप इन सभी कैलोरीज को एक साथ जोड़ कर देखिए, आपकी जो दिन की रिक्वायरमेंट है इनसे ही पूरी हो जाती है। बाकी आपके वेट गेनिंग में आपका डिनर बचा है, आपका लंच बचा है, उससे भी आप इस्तेमाल कर सकते हो। इस्तेमाल कर सकते हो कि आपको इस्तेमाल करना ही है, लंच और डिनर तो आपके लिए ज़रूरी ही है। तो अब इन चीज़ों का भी इस्तेमाल कीजिए। साथ में और सारी चीज़ें जैसे अंडे हैं उनका इस्तेमाल कीजिए, ओट्स हैं उनका इस्तेमाल कीजिए, ड्राई फ्रूट्स में बादाम आते हैं, चने आते हैं और मूंग दाल है, इसमें से इनका इस्तेमाल कीजिए। इससे आपका काफ़ी जल्दी वेट गेन होगा और आपको इन चीज़ों के बारे में पता चला होगा। आप डेली डाइट में इन चीज़ों को ऐड कीजिए। लगभग चार चीज़ें भी ऐड करते हो वो भी आपके लिए इनफ है, अपनी चॉइस के हिसाब से जो आपको अच्छा लगे इनमें से कोई भी चार चीज़ें ऐड कीजिए और साथ में अपना लंच अच्छे से कीजिए, डिनर अच्छे से कीजिए, ब्रेकफास्ट अच्छे से कीजिए, अंडे खाइए, चने खाइए, सोयाबीन खाइए और मूंग दाल का इस्तेमाल कीजिए। इन चीज़ों का इस्तेमाल करके आप अपना वेट गेन ईज़िली कर सकते हो। तो मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो उसे ज़रूर लाइक कीजिए। आपका कोई भी क्वेश्चन हो आप हमें Instagram पर डीएम कर सकते हो, मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल रखे हैं, आप वहाँ से हमें फॉलो कीजिए और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।